कि अधिक्र वाइज करते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी में आने वाले मोव एक्सपेक्टेट इंपोर्टन लिवल के बारे में दोस्तों मैं आपको बता था कि मार्केट में बुलिश क्रॉस ओवर बना हुआ है मैकडी में भी पुलिश क्रॉस ओवर बन रहा है तो हम एक सब्सक्राइब कर देखें यहां पर आपको दिख जाएगा वन टू एंट्री तो यह लेवल अपने को डेफिनेटली दिख रहा था कि यहां पर रेजिस्टेंस है और दूसरा मार्केट में अच्छा कासा आप मूव कल मिला था तो आज थोड़ी प्रॉपिट बॉकिंग भ बार में था तब थोड़ी बहुत प्रॉफिट बॉकिंग भी देखने को मिली थी तो एक्सपेक्ट कर रहे था कि अगर मार्केट पार्टेसिपेंट्स बुलिश होते तो अपनी वोजिशन होल्ड करते जो होल्ड नहीं करी थी इसके करण अपने को यहां पर जो बड़ा सा विक देखने को मिला था वो उसी के कारण प्रॉफिट बुकिंग के कारण देखने को मिला था हला कि मार्केट में अप महुत था इसलिए एक बार अपने को ओपनिंग अच्छी खासी उपर की तरफ मिल गई 220 पॉइंट अच्छी ओपनिंग माने जा सकती है अगर शॉट ट उपर की तरफ ही रहना चाहिए और स्टेबल टू बुलिश सिनारियो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं इन शॉर्ट मुझे लगता है कि मार्केट में रेंज बाउंट एक्टिविटी आपको देखने को मिल जाएगी और अगर ऑप्शन एक्टिविटी रेंग देखे तो आप एक्टिविटी की बात करों तो दोस्तों मुझे दिख रहे है कि 9500 से लेके 9600 का जो लेवल है उसमें कॉल लॉंग कवरिंग हुई है और फर्दर लॉंग कवरिंग हुई है अब आप 9500 और 9600 पर कॉल लॉंग कवर हुए और 9500 बजास पर कॉल शॉट लॉट हुआ है तो द का जो लेवल है और 9550 से लेके बलकि 9600 का जो लेवल है वहाँ पे अभी सपोर्ट है ऑप्शन एक्टिविटी रेंज भी यही सजेश्ट कर रहा है लेकिन प्रॉब्लम है करता है और मुझे लग रहा है कि यह थोड़ा सा वीक आज हो रहा है और मुझे लगता है कि कल का जो मूव है लेकिन मुझे लगता है लगता नहीं है कि मार्केट कितना ज्यादा नीचे जाना चाहिए अगर मैं आरेशाई की बात करूं तो आरेशाई अपने रेजिस्टेंस के जो लेवल है उससे उपर ही ट्रेट कर रहा है और मुझे लगता है कि यहां पर आपको कल भी इसी लेवल के आसपास का ही जो फिगर है आरेशाई का वो देखने को मिल जाएगा यह होगए दोस्तों निफ्टी की बाद अब देखते हैं कि बैंक निफ्टी क्या सब्सक्राइब दोस्तों बैंक निफ्टी में जो अप्शन अक्टिविटी रेंज बनती दिख रही है वो है 30,500 से लेके 24,000 मतलब उपर की तरफ 300 पैंट और नीचे की तरफ 200 पैंट दोस्तों अगर आपने देखा हो तो बैंक निफ्टी में बहुत ही जल्दी इंडिकेशन मिल जाता है कि क्या होने वाला है तो यहां पर दिख रहा है कि बुल्स के लिए रिस्क रिवार्ड सिच्योशन है वो थोड़ी फेवरेवल दिख रही है अगर आप देखें तो थूआउट जो भी और उसमें कॉल राइटिंग हुई है इतनी अग्रेसिव कॉल राइटिंग नहीं हो है ल प्रेस्ट बनती है तो मोटा मोटा अनालीस जेयर रहता है कि मार्केट में एक थोड़ी बहुत नीचे की तरफ का रोक देखने को मिल सकता है डिपंडिंग अपॉन की लिवल्स कहां पर है तो अगर हम देखें तो आरे साई जो है वो बुलिश ट्रॉस सजेस्ट कर रहा है लेकिन वो थोड़ा बहुत बिग्ड़ता हुआ दिख रहा है जब यहाँ पर आपको दिखा दिता हूं कि आरे साई में आपको दिख सकता है कि यहाँ पर जो रिजिस्टेंस है वो घोट होता हुआ दिख रहा है और और यसाई की कारद आब SPEUST के22 नीचे के तरफ जाती आपको दिख रही है और रेड लाइन उपर की तरफ जा रही है तो मोटा मोटा मुझे इसमें लग रहा है दोस्तों की मार्केट में यह जो नीचे की तरफ का लेवल है वो सपोर्ट रहेगा लेकिन चुकि फैश बैरिश पोजिशन बनी है और मार्केट ने उसको करने के लिए और चुकि अभी मार्केट में जो फिलाल के लेवल पर है तरीके से एक्ट कर रहा है तो मुझे नहीं लगता कि यहां पर आपको ज्यादा मोमेंट देखने को मिल सकती है तो यहां पर भी हम रेंजबाउंट सिनारियों ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं लेकिन कॉल जो कॉल ऑप्शन और जो ऑप्शन एक्टिविटी रेंज वो सजेस्ट कर रही है कि यहां पर स्टेबल टू बैरिश मुव आपको देखने को मिल सकता है तो मुझे भी यहीं लग रहा है कि मार्केट कल रेंज बाउंट रहना चाहिए और हमारा जो एना व्यू रहेगा वो रहेगा स्टेबल टू बैरिश तो दोस्तों यह होगी निफ्टी और बैंग निफ्टी की बात अगर आप मेरे साथ वाट्सेप पर जुनना चाहें तो आप जुन सकते हैं हम आपको डेली जो की लेवल से वह देते हैं हम आपको ऑप्शन एक्टिविटी रेंज देते हैं अप्शन एक्टिविटी रेंज के साथ हर एक स्ट्राइक प्राइज पर क्या पोजिशन बनी है लब कॉल राइटिंग होई है क्या हुए जो मैं आपको वीडियो में बताता हूं वह आप मैं मेरे रिपोर्ट में देख के चीजों को कंफर्म कर सकते हैं मैंने बता हुआ क्यों कि कौन सा लेवल आने के कितने पर्सेंटेज चैनले तो उससे आपको मार्केट का मूड थोड़ा बहुत समद में आता है उसके अलाव और भी धेर सारी चीज़े रहती है कि कितने नंबर ऑफ स्ट्राइक प्राइस पे बॉलिश पोजिशन बनी और कितनी नंबर ऑफ अगर आपको मार्केट में पोजिशन बना नहीं है तो क्या करना चाहिए मतलब कौन से प्लेज को ज्यादा पैसा बनता देख रहा है तो उसके लिए डोमिनेशन जो फैक्टर रहता है वह भी मैं आपको गिनके बताता हूं तो मोटा-मोटा काफी सारी चीज़ें हम कवर कर करता हूं वह भी मैं आपके साथ शेयर करता हूं अगर आप चाहें तो आप अपने रिस्क पर उसको कपी कर सकते हैं तो मैं अगेन यह चीज़ रिपीट करना चाहूंगा कि मार्केट को प्रेडिक करना बहुती मुश्किल है हाला कि अगर आपको एक कंसिस्टेंट अनालिस काफी लंबे समय से फॉलो कर रहे हैं तो यह होता है कि आपको थोड़ी बहुत चीज़े समझ में आने लगती है तो उससे आपको थोड़ी बहुत हैल्प मिल जाती है और बेसिकली जो मार्केट रहता है उसमें लेवल रहता है कि कुछ लेवल रहता है जैसे है कि जी मुव करके देखा सारी जीज़े इन लाइन जा रही थी तो हमने बाइंग करी थी और हम यह जो बड़ा सा मुव है सौरी यह बैंक निफ्टी की बात बैंक निफ्टी का चार्ट है लेकिन निफ्टी की में बात कर रहा हूं तो उसमें हम एक अच्छा मूव गेन की तरफ ले पाए चले दोस्तों आज के वीडियो में वसी था ही अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें सबस्क्राइब करें मेरे चैनल को शेर करें अपने दोस्तों के ब्लाइन अगर आप अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप 95 743 9901 पर मुझे विघ्ट कर सकते ह भी नंबर मिल जाएगा दोस्तों मेरा Facebook का भी पेज है उस पे भी मैं काफी सारी चीज़े डेली बेजिस पे पोश्ट करते रहता हूं आप उस भी जाके देख सकते हैं और मेरा जो भी एनालीजिस है मैं कैसे बाइ सेल जनरेट करता हूं मैंने सारी चीज़े फ्री ली मेरे चैनल पर डाल रखी है आप बिल्कुल उसका फायदा उठाए प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएं और सारी चीजों को देख के समधने के कोशिश करें तो आपको अच्छी खासी जानगारी मिल सकती है अलाकि मैरी यह कोशिश रहती है कि मार्केट में कभी भी कोई नॉलेज कंप्लीट नॉलेज नहीं होता तो आप और भी अपने अगर आपके पास और कोई प्रूवन स्ट्रेजीज है तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं हम आपको क्रेट देते हुए उसका वीडियो बनाके हमारे सब् तो मिलते हैं अगले वीडियो में ठेंक्यों